नमस्कार दोस्तों M.A.D.B. Tech Map का स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा कि VLC प्लेयर से कैसे वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आप किसी वीडियो को कैसे वीडियो को कैसे वीडियो कर सकते हैं तो आईए दोस्तों जानते हैं कि आज तक आप लोग VLC प्लेयर को केवल मुविज या वीडियो देखने के लिए यूज करते होंगे लेकिन आज मैं आपको इसी ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आप VLC प्लेयर से वीडियो डाउनलोड और कर सकते हैं मेरे इसाब से VLC प्लेयर दुनिया का सबसे पॉपुलर और स सब के लिए मिल जाएगा और VLC प्लेयर से आप लगबग सभी फॉर्मेट के आडियो और वीडियो प्लेयर कर सकते हैं वीडियो प्लेयर तो VLC का सबसे बेसिक फीचर है इसके अलावा VLC प्लेयर में बहुत से सूपर फीचर से जिने आपने कभी यूज नहीं किया होगा ज ला सकते हैं साथ या वीडियो में वाटरमार्क भी डाल सकते हैं तो दोस्तों और भी बहुत सारे ऐसे पीचर हैं जो कि VLC में हैं लेकिन आज मैं आपको VLC से वीडियो डाउनलोड और कन्वर्ट करने के बारे में ही बताओंगा दोस्तों वैसे तो इंटरनेट पर वीडिय VLC player से ही डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको यह दोनों software डाउनलोड करने की ज़रूद नहीं पड़ेगी क्योंकि वीडियो डाउनलोड करने का काम तो वी एंसी प्लेयर से ही हो जाए रहा है अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक करें अब आप ओपन नेटवर्क स्ट्रिम पर जाकर क्लिक करें उसके बाद आप जो वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं उसका URL कॉपी करके पेस्ट कर दें URL पेस्ट करने के बाद आप नीचे दिये गए बटन को देखें जहाँ पर प्ले लिखा है अगर आप वीडियो को आप डियो डाउलोड करना चाहते है तो अप फॉल्डर को सिल्ट करदें तो दोस्तों यह प्लोसस्त करने के बाद आपका विडियो डाउंलोड हो जाएगा अब में आपको बता हूंगा 270 के वीडियो के से इसे कबमर्ट करें सबसे पहले आप सी folder select करें जहां पर आपको converted video को save करना है अब आप convert and save करें उसके बाद आप format select कर सकते हैं जैसे कि MP3 MP4 MKB या जो भी आप format select करना चाहते हैं वह format select करने के बाद आप उस video को convert करके save कर सकते हैं तो दोस्तों इस video में मैंने VLC player से video downloader convert करने के बारे में बताया है अगर आपके पास कोई video downloader software नहीं है या आपके पास कोई video converter software नहीं है तो यह trick आपके लिए बहुत helpful हो सकती है VLC player में और भी बहुत ऐसे helper desk के जो आपको एक smart PC user बना सकते हैं दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी ये video पसंद आई होगी तो आपको हमारे दोरा दी गई जानकरी कैसी लगी हमें comment box में जरूर बताएं साथ ही इस video को like वर शेयर करना न भूलें और अगर आपने हमारे चैनल कभी तक subscribe नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि हम इसी और भी जानकरी हैं आपके लिए लाने वाले हैं आनलिवड़